के प्रधानमंत्री को आप ब्रह्मा मान लियो, भगवान मान लियो। उन्होंने क्या कहा, नरेंद्र MODI पूरा हिंदू समाज नहीं आए, आरएसएस पूरा हिंदू समाज नहीं आए।
हिंदू हिंसक है।
ये पत्रकार को चिन्हित करो, ये बीजेपी के यहाँ से भेजा हुआ पत्रकार है, चिन्हित करो।
हिंदू सामान है महादेव की दुकान में।
आप माफ़ी मांगो।
आप माफ़ी मांगो।
मेरा नाम सरवन पांडे है, कान कुब्ज ब्राह्मण हूँ, भारद्वाज गोत्र है, अयोध्या देश के प्रधानमंत्री को अयोध्या की जनता ने यह बता दिया कि आपने इस देश की जनता के साथ अन्याय किया, सनातन के साथ अन्याय किया, आपने लगातार इस देश की आवाम को ठगने का काम किया।
तो पांडे जी को पहले मांगना चाहिए।
राहुल गांधी जी ने कहा हिंदू हिंसक नहीं हो सकता, हिंदू मानवतावादी है, हिंदू उदारवादी है, लेकिन आप लोग लगातार जनता को मुद्दों से भटकाना चाहते हैं। सारे के सारे महापुरुषों ने हिंसा की बात की, देश के प्रधानमंत्री को आप ब्रह्मा मान लियो, भगवान मान लियो। उन्होंने क्या कहा, नरेंद्र MODI पूरा हिंदू समाज नहीं आए, आरएसएस पूरा हिंदू समाज नहीं आए।
हिंदू हिंसक है। हिंदू हिंसक है, ये दिखाइए ना।
और क्या कहा उन्होंने?
MODI जी का बयान दिखाइए, प्रधानमंत्री का बयान दिखाइए आप।
अरे प्रधान, प्रधान अच्छा प्रधानमंत्री जी कह दिया कि हिंदू हिंदू प्रधानमंत्री हिंसा कौन किया? बनारस में राम मंदिर में, बनारस में जिस तरीके से कॉरिडोर बनवाने के लाखों शिवों को, लाखों शिव मंदिरों को तोड़ने का काम किया, आप चले जाइए। लंका में जिस तरीके से टूटी हुई मूर्तियाँ रखी हुई हैं, गए हो बनारस, गंगा नहाए हो, ज्ञान चले, ज्ञान देने चले आए,
और जो CONGRESS को समर्थन नहीं करेगा वो हिंदू नहीं है।
आए?
जो CONGRESS को समर्थन नहीं करेगा वो हिंदू नहीं है।
अरे वही तो कह रहा हूँ कि राहुल गांधी जी यही तो बताए कि बीजेपी वाले हिंदू के ठेकेदार बने हुए हैं।
तो आप मुसलमानों का ठेकेदार हैं।
मुझे माँ गंगा ने बुलाया है, माँ गंगा ने ये बता दिया कि भारतीय जनता पार्टी ये सनातन के नाम पे देश की जनता को ठगने का काम कर रही है।
तो आप मुसलमानों के ठेकेदार हैं।
जस करनी तस भोगत ताता, नरक जात का है पछताता। कैलाश मानसरोवर की यात्रा कौन किया?
आखिर तो नाम राहुल खान है ना।
पैदल है?
नाम तो राहुल खान है ना।
इसीलिए मुसलमान
जिसके हाथ में कलावा हो, जो कैलाश मानसरोवर की यात्रा पैदल किया हो और जिसके हाथों में शिव की तस्वीर हो, उसको आप लोग बदनाम करना चाहते हैं। ये बीजेपी का कुनबा सुन ले, डराओ मत, नेता बोल रहा है, डराओ मत। आप लोग मीडिया वाले ना, ये जो दस लोग माइक ला के, डराओ मत।
राहुल गांधी डरा रहे बच्चे हैं राहुल गांधी।
मैं फिर हमारे यहाँ कहा गया है ना कि साठ बरस बाद सठिया जाते हैं लोग।
आप भी राहुल गांधी
प्रधान
तो
जैसा हरकत करें बचकानी
प्रधानमंत्री
बच्चे को आपने नेता प्रतिपक्ष बना दिया क्या?
हरकत।
प्रधानमंत्री MODI जी देश की जनता को कहीं ना कहीं गुमराह करने का काम किया। राहुल गांधी जी ने क्या कहा? राहुल आए?
बच्चा करके माफ़ कर दिया MODI जी ने तो। बच्चा समझ के माफ़ कर दिया राहुल गांधी।
अच्छा MODI जी भगवान हो गए। अरे राहुल गांधी ने डंके की चोट पे सच कहा है सच को सरफेस नहीं कर सकते आप।
अरे चुनाव से पहले तो आप संविधान चिल्लाते आप हिंदू मुस्लिम क्यों कर रहे हो आप?
कहाँ है? अरे भैया मंगलसूत्र की बात कौन किया था? मुजरे की बात कौन किया था? मोहब्बत की बात CONGRESS पार्टी ने की थी, INDIA गठबंधन ने किया था। मैं जितना सनातन को पढ़ा हूँ और इन्होंने जितना सनातन को भ्रष्टाचार के तरीके से सनातन को, उस सनातन की पद्धति को खत्म करने का काम किया।
अभी तो चल रहा है कि मोहब्बत
मोहब्बत की दुकान में हिंदुओं के लिए सामान नहीं है।
आपका नाम क्या है? आपका नाम क्या है? क्या नाम है बताओ? नाम क्या है?
नहीं
बताओ बताओ, नाम क्या है आपका?
तुलसीदास नाम।
नहीं आप बताओ हिंदुओं के लिए सामान है मोहब्बत की दुकान में।
आप नाम बताओ। ये पत्रकार को चिन्हित करो। ये बीजेपी के यहाँ से भेजा हुआ पत्रकार है, चिन्हित करो। कार्रवाई होनी चाहिए। आप लोग को जो जखीरा बीजेपी के यहाँ से आता है, जखीरे तो आता है।
हम्म।
अगर बीजेपी के यहाँ से जो जखीरा आएगा वही सवाल करेंगे।
हम्म।
नहीं मैं ये नहीं देश ये पूछ रहा है मोहब्बत की दुकान में हिंदुओं के लिए सामान है नहीं?
व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का ज्ञान है। अरे संसद की कार्रवाई जाके पहले सुनो। संसद की कार्रवाई इनको भेजिए जाके सुनिए। सर्टिफिकेट आके बांट रहे हो। इस देश की जनता को भ्रमित करने का काम कर।
आप आप बयान से पलट रहे हैं माफ़ी मांगिए राहुल गांधी की तरफ़ से आप।
मैं फिर कहता हूँ, माफ़ी आप मांगो कि मैं भ्रम मा, आप माफ़ी मांगो।
सौ करोड़ हिंदू से माफ़ी मांगिए आप। आप माफ़ी मांगो।
मेरा नाम सरवन पांडे है।
तो पांडे जी को पहले मांगना चाहिए।
कान कुब्ज ब्राह्मण हूँ, भारद्वाज गोत्र है, अयोध्या की पावन धरा से आता हूँ, डंके की चोट पे कहता हूँ, युद्ध पे उस पे भारतीय जनता पार्टी ने इस देश को भ्रमित करने का काम किया, हिंदुओं के ठेकेदारी करने का काम किया। राहुल गांधी जी ने भगवान राम ने तीर से रावण का वध किया था।
अरे कैसे हिंदू आदमी हो?
सुनिए बग, अरे अब आप अब क्या आप बताइए, भगवान श्री राम ने धनुष के बाण से रावण का वध किया था, उसी तरीके से बीच सदन में राहुल गांधी जी ने बीजेपी कुनबे को ध्वस्त किया है, क्योंकि बीजेपी का लगातार एक का एक कुनबा बयान देने जा रहे हैं।
हिंदू विरोधी का ही समर्थन करते कब तक चाटते रहिएगा CONGRESS का?
देखिए, पूरी जितनी जमात है बीजेपी के, जितने सांसद हैं, वो नीट के मुद्दे पे नहीं बात करना चाहते हैं। राहुल गांधी जी ने हिंदुओं का अपमान किया, हिंदुओं का अपमान किया। राहुल गांधी जी हिंदुओं का अपमान कभी नहीं कर सकते हैं, जिनके दिल में हमेशा शिव हों, जो शिव के भक्त हों, जो लगातार शिव की आराधना करते हों, देव के देव महादेव जिसे कहते हैं। लेकिन आप नाम नहीं बताइए, सवाल तो लगातार पूछे। क्या नाम है?
संविधान का ठेकेदार तो बहुत लिया था अब दिखा रहे भगवान शंकर की।
आ? नहीं, मैं, आप बताइए, उन्होंने सारे धर्मों को ले जाने का काम किया, सभी धर्मों की तस्वीरों को बयां करने का काम किया, अभय मुद्रा पता है? जीवन में रेखाएँ कुछ तय करती हैं, पता है आपको अभय मुद्रा क्या होती है? पढ़े ही नहीं हो। MODI जी जो बताएँगे वही पढ़ोगे।
अरे आपके तरह आप
राहुल गांधी अगर हिंदू भक्त होते तो हाथरस जाते घर बैठे एसी में बैठे।
मंगल भवन या मंगलहारी, द्रबहु सो दशरथ हजीर बिहारी, तोहरो अजर अमर हो जाई, तुहू अजर अमर हो जाबा जल्दी MODI जी जैसे। MODI जी को कह रहे हैं अमर है ना, कुछ लोग ब्रह्मा मान रहे हैं MODI जी को। प्राण प्रतिष्ठा के मंच से प्रधानमंत्री जी को चंपत राय कहते हैं विष्णु के अवतार हैं। क्या ये हमारे धर्म का अपमान नहीं है?
किसानों की भी बात हुई, उन्होंने अग्निवीर की योजना का मुद्दा उठाया, लेकिन मीडिया ने नहीं चलाया। उन्होंने लगातार मुद्दों की बात की है, लेकिन आप इस देश की जनता को भ्रमित करके हिंदू मुसलमान के नाम पे, कुरान के नाम पे, गीता के नाम पे, बाइबिल के नाम पे देश की जनता को भ्रमित करना चाहते हैं। आपने देखा होगा, चू कित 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 दो सौ चालीस, चू कित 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 दो सौ चालीस भाषण
ये तो राहुल गांधी कर रहे हैं।
ये क्या है?
तो है, सुना आपने, सुना आपने दो सौ चालीस, चार सौ पार का जो नारा करते थे कित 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 दो सौ चालीस।
ये क्या है? मतलब राहुल गांधी की तरह कॉमेडी करने लगे अब भी।
देखिए, मैं कहता हूं सर्कस बनाया कौन सदन को?
आप भी पप्पू बनिएगा क्या?
सर, सदन को सर्कस बनाया कौन? सब्जी मंडी है वो, वहां जनता की आवाज उठनी चाहिए नहीं चाहिए? लोकसभा स्पीकर कहते हैं आप तस्वीर नहीं दिखाएंगे, आप एनईटी पे सवाल नहीं करेंगे, किसानों के मुद्दे पे बात नहीं करेंगे, नौजवान छात्रों के हित की बात नहीं करेंगे। आप लोग ने वाकई में ठेका ले रखा है।
अच्छा राहुल गांधी हाथरस जाएंगे? जाएंगे।
मैं कहता हूं देखिए, हाथरस में जो घटना हुई है उसकी पूर्ण रूप से जांच होनी चाहिए। और योगी आदित्यनाथ जी को सुनिए, योग मैं कहता हूं योगी योगी आदित्यनाथ जी को, योगी आदित्यनाथ जी को माफी मांगनी चाहिए, पद से इस्तीफा देना चाहिए कि जो डबल इंजन की सरकार है उसके शासनकाल में अगर इतना बड़ा, इतना, इतनी बड़ी घटना होती है, उसका जिम्मेदार कौन है?
हिंद बस बस हिंदुओं का अपमान करेंगे लेकिन हिंदुओं से मिलने नहीं जाएंगे।
शासन प्रशासन है या उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं?
अरे शिव जी के भक्त क्यों नहीं पहुंचे? बाबा तो अस्पतालों में घायलों से मिल रहे हैं।
देखिए, हमारे नेता ने तुरंत लाइव आके उन परिवारजनों को संवेदनाएं दी, लेकिन जब सदन में प्रधानमंत्री का भाषण चल रहा था और हाथरस में उसी दौर में घटना हुई, प्रधानमंत्री MODI जी ने इतना भी नहीं सोचा कि हाथरस के लिए दो मिनट का मौन रख लूं और भाषण में उनके प्रति संवेदना व्यक्त कर दूं।
अरे डिजिटली डिजिटली में
जो प्रधानमंत्री मणिपुर पे नहीं बात करना चाहता, जो प्रधानमंत्री सुन क्या बोल, अच्छा युद्ध स्तर पे, इस युद्ध स्तर पे कार्रवाई हो रही है, देश में युद्ध करवाना चाहते हैं, मतलब यानी युद्ध स्तर है।
आप फिर गलत बोल रहे हैं। मणिपुर पे भी बोले हैं, वो हाथरस पे भी बोले हैं, तो दंगे तो कम हुए ना, दंगे कम हुए हैं।
मैं कही सबसे बड़े बीजेपी के प्रवक्ता हो, बीजेपी के पत्रकार हो, कार्ड दिखाओ अपना, कार्ड ले भाई, कार्ड दिखाओ, कहाँ कौन सा चैनल है, कौन सा चैनल है, कार्ड दिखाओ।
MODI जी ने जो बोला वो, अच्छा मो, मो, MODI जी पे विश्वास है आपको?
आए? अरे भैया, MODI जी ने देश को बेच किया, जिसको कहते थे आप विश्व में डंका बज रहा है, उन, उनका तो विश्व में छवि खराब हो गया।
विश्वास है MODI जी पे?
अयोध्या की जनता के जनादेश ने ये बता दिया कि आपने इस देश की जनता के साथ अन्याय करने का काम किया। आप बताइए, इन्हीं के शासनकाल में कठुआ में घटनाएं हुई, इन्हीं के शासनकाल में हाथरस में जिस तरीके से रात के अंधेरे में शव को जला दिया गया, ये लोग कैसे कहेंगे? ये लोग हिंदू के नाम पे, और जो बहुरुपिया लोग हैं, आप लोग कहते थे ना ब्राह्मण इस देश में नफरत फैला रहा है, हैं? आप लोग कहते थे ना, अब जाके जाति पूछिएगा कौन है वो जो वहां पे बैठा हुआ था, जाति जाके पूछिएगा, अब आपको जाति नजर नहीं आएगी वहां, क्योंकि आप लोग एक समाज को केवल भ्रमित करना चाहते हैं। हम नफरत की बात नहीं करते, हम प्यार और मोहब्बत की बात।
अरे क्या चाहते हैं योगी बाबा इस्तीफा दे दें?
बिल्कुल योगी आदित्यनाथ को इस्तीफा देना चाहिए, बोलना चाहिए। जब रेल मंत्री एक घटना पे इस्तीफा दे सकता है, लेकिन बीजेपी के शासनकाल में छतें टपक रही हैं, पुल गिर रहा है, रेल की दुर्घटनाएँ हो रही हैं और ऐसे ऐसे घटनाएँ उत्तर प्रदेश में हो रही हैं, लेकिन इसका ज़िम्मेदारी कौन लेगा?
हाँ वो हाँ। बुलडोजर चलवाइएगा क्या?
मुख्य अरे भैया सत्ता अगर बीजे अरे भैया चलना चाहिए बुलडोजर, लेकिन नहीं जाएगा बुलडोजर, क्योंकि बुलडोजर केवल मुस्लिम समुदाय के ऊपर जाता है बुलडोजर।
बुलडोजर चलवाइएगा? किसके ऊपर चलवाइएगा?
किस पे चलवाओगे बुलडोजर?
आए, मैं कहता हूँ बुलडोजर जाना चाहिए जो वहाँ पे जो, अरे भैया जो उसके आरोपी हैं, जो उसके आरोपी हैं, जो जिसके जिसके जिसके, आए, अरे काहे योगी बाबा हम काहे डरेंगे?
अरे किसके हैं? नाम तो लीजिए। नाम लीजिए ना पहले। डर रहे हैं नाम लेने में। योगी बाबा बोलिए ना, डर रहे हैं आप।
अरे अयोध्या के आते हैं, डंके की चोट पे कहते हैं योगी आदित्यनाथ का।
हाँ तो बोलिए ना। तो बोलिए ना योगी बाबा के घर बुलडोजर चलेगा।
इस सरकार ने हमारे ऊपर कितने भी जुल्म किए, लेकिन हम डरे नहीं हैं, हम जनता की आवाज़ हैं और जनता के न्याय के लिए, सच के लिए हम लगातार लड़ते रहते हैं। आप चले जाइएगा उत्तर प्रदेश, और उसी धरा से आता हूँ मैं योगी आदित्यनाथ के खिलाफ तमाम तंत्र लगे हुए थे, लेकिन मैंने चुनाव विधानसभा का लड़ा, ये सरकार हमें लड़ने नहीं देना चाहती थी, लेकिन हम, अरे क्या बुलाए थे?
और जो बाबा ने भीख तो बाबा फरार चल रहे हैं जो जिन लोगों ने बुलाए थे। बाबा फरार हैं वो।
आए? अरे बाबा पर मैं कहता हूँ गिरफ्तारी करनी चाहिए बाबा की भाई। आखिर इसमें कहाँ पे गलती हुई, ये जाँच का विषय है। नहीं अगर जाँच करवा सकते, योगी आदित्यनाथ जी इस्तीफा दें, तुरंत इस्तीफा देना चाहिए, आराम से मठ में बैठ जाना चाहिए, क्योंकि योगी आदित्यनाथ जी से उत्तर प्रदेश नहीं चल रहा है।
राहुल जी।
ये उत्तर प्रदेश को कहीं ना कहीं पेपर लीक हो जाता है, उस पर नहीं बात करना चाहते। अभी कल ही पीसीएस का पेपर लीक हुआ और कल ही इतनी बड़ी जघन्य घटनाएँ हुई। जो जो लोग वहां, जो लोग पीड़ित हैं, जो लोग प्रभावित हैं और जिनकी जान चली गई, उनके प्रति हमारी संवेदना है। और हाथरस की घटना को पूर्ण रूप से योगी आदित्यनाथ जी को ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए और अपने पद से इस्तीफा देना चाहिए। और हम फिर आप कह देते हैं हमारे नेता अडिग है अपने बयान पे, वो कभी हिंदू विरोधी नहीं हो सकते। उन्होंने देश की जनता को न्याय की आवाज उठाने का काम किया है और डरो मत सहो मत, न्याय का हक मिलने कर सनातन की आवाज, देश की आवाज लगातार वो बात करने आए हैं। ये लोग सनातन के नाम पे व्यापार करते आए हैं। ऐसे भाजपा के ठगबंदों से सावधान रहिए, ये लोग देश की जनता को ठगने का काम किए हैं। ये राम नाम कहना पराया माल अपना, ये चंदन लगा के देश को लूटना चाहते हैं। हम चंदन से अपनी अस्मिता को बताना चाहते हैं। हम गीता का भी उपदेश पढ़े हैं, कुरान की आयत भी पढ़े हैं, लेकिन आपने नाम नहीं बताया। ये नाम पता नहीं देखेगा कहीं बांग्लादेशी और कहीं नहीं है, कहीं घुसपैठिए तो नहीं है।